तो फ्रेंड आज मैं half collar frock और कुर्ती का shoulder arm hole neck line neck deep back और फ्रंट साइज़ के हिसाब से किस तरीके से लेना है और कितना लेना है स्टेप बाय स्टेप आपको 28 साइज़ से 50 तक दिखाऊँगी। तो फिर सबसे पहले देखिए यहाँ पे 28 साइज़ तो 28 साइज़ पे देखिए शोल्डर आपको सिक्स एंड हाफ़ इंच लेना है और इस पे भी देखिए जिसके लिए आपको तैयार करना है उसके शोल्डर की मेज़रमेंट लेके भी आप यहाँ पे कर सकते हो। और शोल्डर डाउन यहाँ पे देखिए zero point seven five inch लेना है और नेक लाइन two point five inch लेना है और बैक नेक डीप देखिए ज़ीरो एंड हाफ़ इंच देना है। तो बैक साइड पे डीप नेक ज़्यादा होने से क्या होता है, पहनने के बाद पीछे की तरफ़ हल्का सा खिंचाव होता है, जिसके कारण हमेशा आपको ज़ीरो पॉइंट हाफ़ इंच देना है। और फ्रंट नेक डीप देखिए फोर इंच से फोर एंड हाफ़ इंच। तो अगर आपको फ्रंट साइड पे छोटा नेक चाहिए, उस टाइम पे आप फोर इंच या फोर एंड हाफ़ इंच ले सकते हो, लेकिन ज़रूर आपको फ्रंट की तरफ़ हुक या चेन देना है, नहीं तो पहनने में थोड़ा सा दिक्कत होगा। अगर फ्रंट साइड पे आपको हुक या चेन नहीं देना है, उस टाइम पे आपको और भी थोड़ा ज़्यादा लेना होगा। और थर्टी साइज़ पे देखिए शोल्डर सेवन इंच लेना है, shoulder down zero point seven five inch और नेक लाइन टू पॉइंट फाइव inch और बैक नेक डीप ज़ीरो पॉइंट फाइव ये सेम ही रखना है आपको। और फ्रंट नेक डीप देखिए फोर पॉइंट फाइव इंच से फाइव इंच आपको लेना है। और थर्टी टू साइज़ पे seven point two inch, shoulder down zero point seven five, neck line two point five inch और बैक नेक डीप ज़ीरो पॉइंट फाइव inch ये आपको सेम रख देना है। और फ्रंट नेक डीप देखिए फाइव इंच से फाइव एंड हाफ़ इंच आपको लेना है। यहाँ पे देखिए अगर आप फ्रंट साइड पे छोटा रखना चाहते हो छोटा भी ले सकते हो, अगर थोड़ा ज़्यादा आपको चाहिए ज़्यादा भी आप ले सकते हो। थर्टी फोर साइज़ पे देखिए शोल्डर सेवन पॉइंट फाइव इंच, इस पे सेवन पॉइंट फाइव भी हो सकता है, सेवन पॉइंट टू भी होता है। जिसके लिए आपको तैयार करना है उसके हिसाब से आप शोल्डर कम ज़्यादा ले सकते हो, लेकिन बाकी जो मेजरमेंट है ये आपको सेम लेना है। और शोल्डर डाउन देखिए जीरो पॉइंट सेवन फाइव इंच रखना है, ये साइज़ कुछ भी हो इस तरीके से आपको लेना है। और नेक लाइन देखिए टू पॉइंट फाइव इंच और बैक नेक डीप ज़ीरो पॉइंट फाइव inch और फ्रंट नेक डीप देखिए फाइव इंच से फाइव पॉइंट फाइव इंच आप ले सकते हो। इसमें भी अगर आप चाहते हो फ्रंट साइड पे और भी ज़्यादा लेना आप ले सकते हो। और थर्टी सिक्स साइज़ पे देखिए शोल्डर सेवन पॉइंट फाइव इंच और shoulder down zero point seven five inch, neck line two point five inch और बैक नेक डीप ज़ीरो पॉइंट फाइव inch और फ्रंट नेक डीप देखिए फाइव पॉइंट फाइव इंच से आप सिक्स इंच ले सकते हो। इसमें भी अगर आप चाहते हो फ्रंट साइड पर थोड़ा ज़्यादा रखना आप रख सकते हो, लेकिन ये नॉर्मल साइज़ है। और थर्टी एट साइज़ पे देखिए शोल्डर सेवन पॉइंट फाइव इंच, इसमें भी देखिए शोल्डर शोल्डर में हमेशा बोलती हूँ शोल्डर अपने हिसाब से लेना, ये कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन बाकी मेजरमेंट आपको सेम रखना है। तो यहाँ पे देखिए थर्टी एट साइज़ से नॉर्मली सेवन पॉइंट फाइव इंच होता है और शोल्डर डाउन ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव करना है, नेक लाइन टू पॉइंट फाइव inch और बैक नेक डीप 0.5 इंच और फ्रंट नेक डीप देखिए फाइव एंड हाफ़ इंच से आप सिक्स इंच ले सकते हो। और फोर्टी साइज़ पे देखिए शोल्डर 7.5 इंच और shoulder down 0.75 inch, neck line 2.5 inch. और देखिए फोर्टी साइज़ पे नेक लाइन पे देखिए, अगर आप नेक का चौड़ाई थोड़ा ज़्यादा लेना चाहते हो, थोड़ा सा फैला हुआ रखना चाहते हो, उस टाइम पे आपको 2.75 इंच से 3 इंच आपको लेना है। तो मैंने यहाँ पे जो मेजरमेंट दिया ये बिल्कुल फिटिंग्स मेजरमेंट है। अगर आपको थोड़ा सा फैला हुआ चाहिए उस टाइम पे आप और भी थोड़ा ज़्यादा ले सकते हो। और बैक नेक डीप देखिए 0.5 और फ्रंट नेक डीप 6 इंच से सिक्स एंड हाफ़ इंच। और 42 साइज पे देखिए शोल्डर 7.75 इंच और शोल्डर डाउन 0.75 इंच और नेक लाइन देखिए 2.75 इंच और बैक नेक डीप 0.5 इंच और फ्रंट नेक डीप 6 इंच से सिक्स एंड हाफ़ इंच। और 44 साइज पे देखिए 7.75 इंच से शोल्डर 8 इंच हो सकता है, इसमें अपने हिसाब से आपको लेना है। और शोल्डर डाउन आपको सेम ही रखना है 0.75 इंच और नेक लाइन देखिए 2.75 इंच और बैक नेक डीप देखिए 0.5 इंच से आप 0.75 इंच ले सकते हो। इसमें दोनों में से कोई भी मेजरमेंट आप ले सकते हो। अगर ज़्यादा फिटिंग चाहिए उस टाइम पे 0.5 इंच लीजिएगा, हल्का सा आपको फ्री चाहिए उस टाइम पे आप 0.75 इंच ले सकते हो, मतलब पौने एक इंच आप ले सकते हो। और फ्रंट नेक डीप देखिए 6.5 इंच से आप 7.5 इंच यहाँ पे ले सकते हो। और 46 साइज पे देखिए शोल्डर आपको 8 इंच लेना है, इतना ही ज़्यादातर आता है। अगर किसी का शोल्डर बहुत ज़्यादा होता है उस टाइम पे थोड़ा ज़्यादा हो सकता है। और शोल्डर डाउन सेम रखना है 0.75 इंच और नेक लाइन देखिए यहाँ पे आपको 3 इंच लेना है और बैक नेक डीप देखिए 0.75 इंच लेना है, यहाँ पर थोड़ा सा आपको ज़्यादा कर लेना है। और फ्रंट नेक डीप देखिए 7.5 इंच है। और 48 साइज पे देखिए शोल्डर 8 इंच से 8.2 दोनों में से कोई भी मेजरमेंट आपका हो सकता है या ज़्यादा भी हो सकता है। और देखिए शोल्डर डाउन 0.75 इंच और नेक लाइन 3 इंच और बैक नेक डीप 0.75 इंच और फ्रंट नेक डीप 7.5 इंच से आपको 8 इंच लेना है। और 50 साइज पे देखिए जरूर आपको अपने शोल्डर के हिसाब से लेना है, 8.2 इंच से या 8.5 इंच आपका हो सकता है, उसी हिसाब से आपको देना है। और शोल्डर डाउन देखिए सेम रख देना है 0.75 इंच, साइज कुछ भी हो यहाँ पे चेंज करने का आपको जरूरी नहीं है। और नेक लाइन देखिए यहाँ पे 3 इंच आपको लेना है और बैक नेक डीप 0.75 इंच लेना है और फ्रंट नेक डीप देखिए 7.5 इंच से 8 इंच। फ्रंट साइड पे भी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हो, लेकिन ये तीनों मेजरमेंट आपको सेम रखना है। लेकिन यहाँ पे शोल्डर और फ्रंट नेक डीप अपनी पसंद के हिसाब से आप कम ज़्यादा ले सकते हो।
तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है half collar kurti या फ्रॉक पे शोल्डर का मेजरमेंट, आर्म होल पूरा जो मेजरमेंट है साइज़ के हिसाब से किस तरीके से लेना है आपको स्टेप बाय स्टेप समझ में आ गया होगा। इसके बाद भी अगर आपको कोई भी दिक्कत होता है आप हमें ज़रूर कमेंट में बोल सकते हो। video पसंद आने पे एक लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा। video देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।